अब इसमें हम 21 देन बनाएंगे एक तो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पत्रह सोला शत्रह अठारा उन्निस बीस और इक्किस 21 मt यह चेन बना दी और तीन चेन में आप एक्स्ट्रा बना लूँँगी एक, दो और फिर अचेन वह बना लूँगी तो यह टोटल हमारे पास यह तीन डॉपल स्ट्च देगो पा। और बीसिकली अम हमें क्या करना है फ्रेंसे के हिए हमें पांच हिस्से करने है दो सामने के और दो मजू के और एक PEETKA और सिरफ यह एक लाइन इन में एक बार में हिसाब करना है उसके बार में आपकी कुछ भी नहीं करना का लिए करने हैं और कोई इसके अंदर मैं एक बार बना लूगी double stitch यह देखिए और friends अगर हम यह 8 number की चोली बना रहे हैं तब तब अने यह एक इसमें चोथी चैन में double stitch डाला और यह एक चेन बना ली और एक बार फिर से इसी के अंदर मैं यह डाल दिया यह देखिए यह हमने किया 8 number चोली के लिए और friends अगर हम 9 number चोली के लिए कर रहे हैं तो हम यह करेंगे कि यह हमने यह same chain के अंदर पहले डो double stitch बना लीगे यह देखिए यह 2 double stitch बना लीऑ उसके बाद में यह एक बले chain बना लीगे एक बार और दो बार ये देखिए आठ नंबर और लो नंबर में ये फर्क है आठ नंबर के लिए हम इसमें दो बार डबल स्टिच बढ़ाएंगे और लो नंबर चोली के लिए हमने इसमें चार डबल स्टिच बढ़ाएंगे बस सिरफ इतना सा ही फर्क है और ये फरक सिरफ जैसे ही बनाई गी और जैसे यह जलें यहां राटी में तीन होना बाजुी के लिए जाएं chain के अंदर बना एक बार फिर उस से next में एक दो बार और फिर ये ucksिम एक और बनाए तो यह हमारे टुट्रल सिंगल सिंगल वी देटीन डब्ल स्टिक हो गए अब फिर हम यहना जैसे हम ने किया था वही सेम यहां पे करेंगे यह दो बार आफ्ट नम्बर के लिए बता रहे हो यह इसमें विए आपना रहे हो और 9 करकार के लिए नो नम्ब कर लिए नवल स्टीक बता हुँ ना रही हों और अगर नम्बर के लिए बता रहे होती तब इसमें मैं दोबाल double-stitch बनाती है एक double-stitch बना के फिर एक chain बना के और फिर एक double-stage बना दिया हूँ तो जैसे यह हमने 3 सामने के लिए और फिर ने यह डिवाइशन बनाया और फिर यह बनादिया च्यार डबल स्टिच अमने बना दिया तो अब यह पीछे पीट के लिए जो ले रहे हैं तो यहां पर चेट डबल स्टिच बनाएगे यह देखे एक दो तीट चार पांच और ये छे एक, दो, तीन, चार, पांच और छे ये छे डबल स्टीच हमने बना लिए अब ये जो साथवन डबल स्टीच है इसमें हम बनाएंगे देखे, सेम वो ही प्रोसेस है अगर हम आठ टंबर के लिए बना रहे हैं तो ये एक डबल स्टीच बना के एक चेन बना के और फिर से इसमें एक बार बनाऊंगी लेकिन अगर ये हम नो नंबर के लिए बना रहे हैं तो ये मैं दो डबल स्टीच डाले ये एक बनाया और फिर से इसी के अंदर दो डबल स्टीच मैंने और बना दिये अब देखे जैसे हमने यहां पर माजू के लिए तीन बनाये थे ना तो तीन ही मैंने इधर बना लेने ये देखे जैसे एक बार दो बार और तीन बार ये तीन में इंटबल स्टीच बनाये अब जो next chain है उसे के अंदर मैं च्यार बार बना लूँगी यह देखिए जस मनननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननन एक दो है यह देखिए हमने किया क्या किसानों ने मैं इसको पांट दिया यह देखिए पैले हमने यह एक इखा बनाया सामने के लिए यह एक इस्थ बनाया बाजू के लिए altering होगे हमारे पास और ये तीसरा भीस libro पीठ के लिए फिर ये किता फिर आमने बना है दूसरी बज्जू के लिए और ये पाँचवा भी आदम साहिए हुआ हिस्से के लिए डूसरी तरफ के सामने के लिए इसे यह देखिए तो अब हमें यहाँ पे कोई हिसाब कोई किताब कुछ नहीं लगाना अब हम इसके उपर उपर बनाएंगे जैसे एक तो टीन यह मैंने चेन बना ली और मैंने यह वर्क को टर्न कर लिया और अब देखिए जो यह चेन के ठीक नीचे वला है ना इसके उपर हम न फिर यह जो है हमारे पास नेक्स्ट वाली चेन इसके अंदर मैं एक बार बना लूँगे और यह जितने भी यह जो बीच में जो एक की चेन बनाई थी ना वहां तक हम जब तक आएंगे ना हम यह एक एक बार यह बनाते जाएंगे यह देखिये तीन तो हमने फ्रेंड्स यह जो कहुंने निचे बनाए थे उसके ऊपर थीन डबल ऑन गोए और पास यह लगे ठीच गए पाक बना वैप लूँगे और यह जो अंदर हम बनाएंगे जो इसके अंदर हम बनाएंगे दो बार ये आफ नंबर के लिए वी दो बार बनेंगे और 9 नंबर के लिए बीो बार बनेंगे ये जो आमें करना था महारे थे फर्स्ट एलराॉड में आम ने की आ है बस अब दीकिये हम होल के अंदर में यही एक डूब्ल स्टिच बना लुग और फिर मैं ये एक चेन बना के और फिर से इसी होल के अंदर एक बार में बना दूँगी और अब देखिए जो हमारे डबल स्टिच है यहां होल तक आने से पहले इन सब के अंदर में एक एक बार बना दूँगी अब हम ये फिर से जो हमने एक चेन बना के और ये जो हमारा होल बनाया था वहां तक आ गया है और उससे पहले वनी जो भी चेन स्टिच था सब के अंदर में एक एक बार डबल स्टिच बनाया और अब मैं इस होल के अंदर भी ये देखिए एक बार फिर ये एक चेन और फिर से सेम इसी होल के अंदर मैंने यह एक बार बना लिया और अब जो हमारे पास यह जो चेन स्टिच है सब के अंदर मैं यह बना लूँगी एक एक बार यह देखे यह जो पिछे हम ने छे बना थे और यह जो हमारे पास यह दो हमने सेम चेन के अंदर मिना थे तो मैं यह जितने chain stitches सब के अंदर एक बार बना लूँगे यह देखे फ्रेंट से मैंने सभी chain stitch के अंदर बना लिया और फिर से हम यह next hole के पास आगे और इस hole के अंदर मैं सेम जैसे हमने पिछे बनाया उसी तरह से बना लूँगी यह मैंने एक double stitch बनाया फिर एक chain और फिर से दो बारा मैं hole के अंदर एक बार बना लूँगी और अब यह जो chain stitch है बना के और फिर hole के अंदर जैसे मैंने यहां बनाया सेम इसी तरह से मैं अपना पूरा round यह complete कर लूँगी यह देखे रहां फ्रेंट्स यह बने अपना पूरा round यह हमने complete कर लिया यह जो हमारा यह जो एक chain बना के हम hole बना रहे है उसके अंदर जो हम यह दो वार बना रहे है ना यह हमारी increase होते जाएंगे हर round के अंदर जैसे हमने यह दो होल के अंदर बनाए थे यह दो हमारी यहां increase होगे फिर यह next hole में हमने दो हमारा बनाया यहां दो increase होगे फिर यह next में बनाया यहां हमारे दो increase होगे इसी तरह से है यहां बनाया हमने इसमें दो हमारी यह increase होगे तो इसी तरह से बनाएंगे त तो और यह तीन मैं बना लूँगी और यह राउंड को मैं कम्प्लीट करूँगी और यह देखिए इसके ठीक निच्छे नहीं बनाऊंगी क्योंकि हमें यह आगे कुछ इंक्रीज नहीं करना है तो यह मैं नेक्स्ट वानी चेन के अंदर डबल स्टिच बना लूँगी देख यह देखिए यह जो हमने एक की चेन बना के बनाया यहां होल तक मैं आगी हूँ तो अब इस होल के अंदर मैं एक बार बना लूँगी यह देखिए ऐसे यह हमारा एक इंक्रीज हो गया और अब मैं चेन बना के और फिर से सेम इसी होल के अंदर एक बार और बना लूँगी बना लूँगी औरиниफ सपूर के यह हमारे यह गोई सब गर बना लूँगी ऐसे झे चेस्ट做 रॉण्ड में बनाऊंगी। शे कहा रहे हो, आट नंबर चोलीidores के लिए गya के लिए बनाखे में य साथος बना ले तो यह मैं आपको छे राउंड कंप्लीट करके और फिर मैं आपको दिखाती हूँ यह देखे फ्रेंड्स यह मैंने छे लाइन बना ली तो यह छे लाइन है आठ नंबर लड्डू गोपाल जी की ड्रेस के लिए मैंने चुकि यह फर्स्ट लाइन यह चार चार यह बनाई थे तो यह हो गई नो नंबर लड्डू गोपाल के तो मैं एक लाइन और बना रही हूँ तो मैं यह आपको यह सेवन थ्रो में कंप्लीट करके और फिर आपको मैं यह दिखाती हूँ समय देखे व सहरे और यह 2 माइं के थे दूसरे से करे गहां जाए दूसरे और यह्यादर के विए govern रही हूए तो में यह देखे है म पास में अगर यह मलाएं यह देलेगे जबहा है कि ए तरह से मोड़े और अधर को हcję यह देखे तो यह मैं अपेस यह सांज मार्कर लिए को जोड़ाइब गई इन पास में दूटेगा, यह दूटमें यह तो इस दूट लीए इस तरह से निखिए, पहला निख वर लिए, जूटमें खेए ने निखिद दूटमें, पहला लिए यह दो लीए, इस निखिए एक चेन बनाया हूँ वहां से लेकर और यह जो दूसरा चेन होल मारा उसका इसका मैंने यह बाहर से डाला और यह अंदर से इसके अंदर के तरफ से निकाल लिया या फिर आपको ऐसे नहीं समझ में आए तो आप इसको देखें ऐसे आप ऐसे रख लिजिए इसको मोड के और आतरी रह करें चेन बनाइए तो फिर आप धेल दॉसरा के लिजिए चाने हाँ यह बात दूसरा, अन्ने यह पीछ से बनाया नहीं से पिन पाहिए पर देखें अंदर दूसरा इसको मारा है अप्छे बात बनाया है ऊंब महँ अनड़ के छोटे आपहर चेन होल मिया जलीका इस तरह से एक और प्रेंट्स अगर आपके पास यह मार करनी है तो आप इस इसे दागे से बांद लिए इस तरह से और फिर और फ्रेंट्स एक बार इसे आप काना जी की अपनी काना जी को इसे पहना कर जूर मेरे पास ना तो आठ नंबर के लिटू गॉपाल है और ना नो नंबर के और मैंने यह अंताजे से बनाई है तो आप यह एक बार यहां यह मार्क करके और पैना कर जरूर देख लीजिए अगर आपको लगता है यह तो आप एक और बना लीजिए और उसके बाद में इसे मैं एक दो और तीन यह तीन मनी चेन बनाई और वर्क को ऐसे टर्न कर लिया और फिर देखिए यह इसके ठीक नीचे वली जो चेन उसमें ला बनाके और साथ वली में मैं यह डबल स्टिच बना लूँगी यह जितने भी यह मेरे चेन स्टिच है जहां भी हमने यह से होल्ड किया ना वह तक मैं यह बनाके और लियाऊंगे म हम इस देखिए अवि दो strengths से आप देखें यह गैश्य मार्कर राएन तक मैं यह बना लिया जहां पर हमने मार्कर लगाया है अब इस जो मार्कर वाली जगेंतर को एक साथ में लगा लेंगे यह निकल रहे हैं दोनों को एक साथ में बना दिया और यह निकाल दिया यह देखेंगे हमारे पास एक बाजू आ गया है इस तरह से अब हम इसे बनाते हुए और आगेच ले जाएंगे दूसरे जो यह मेरा यह मैंने मार खिल सब्सक spectrine पूरे मार कहा थैं यह मैंने ओच साथ ज़ए Deshalb अब रढ़े देंगे और आपक यह दर्गन केंक किया था मऄ पर इस तरब से इन दोनों को एक साथ में बना लिए और ज़ए यह दिखिह यह यह हमारा दूसरा बाजू निकल गया और इसे छोड़ के हम और इस तरह बना लेंगे यह मैं पूरा इसे लास्ट तक बना लूँगी यह देखिए यह जो हमारी तीन की चेन थी लास्ट में उसमें भी मैं इसे एक बार बना लूँगी यह देखिए हमारी चोल्डी आसे ज्ट होगी इस तरह से बना लूँगी और यह हमारा एक इतर दी बाजू भी देखिए बनके त्यार है और यह देखिए चोल्डी की शेप इतनी सुंद्र आई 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 आ इस देखिए अब यह जो हमारे पास जितने भी यह डबल स्टिच मैं चागे ना इन सम डबल-स्टिच के ऊपर एक एक बार में डबल-स्टिच बना लूँंगी एक जो हमने जोईन किया था एक राउंड तो हमारे ही हो गया और दो राउंड में और बना लूंगी ऐसी नुटन पर चेंट स्टिच के अंदर बनाा के ना नहीं के ऊपर बनाना साई है ना तो इसकी करने में और ना ही इसकी करने है तो इसी तरह से देखे ये लेखने में ऐसा लगेगा और यह मैं दो रांड बना लूँगे तो टोटल हमारे तीन राउंड हो जाएंगे एक जोईन करने में बनाया है और एक यह बना रही हूँ और इसके लावा एक और बना लूगे तो टोटल हमारे एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो और दस राउंड हो जाएंगे है कि यह देखे फैंसे मनें चॉल बनाई यह बनके पार त्यार है यह टोटल हमारे दस राउंड है और फिरेंट एक तो अमें जांगे गिनके कितने करने किस राउंड में कितना यह हमारा इसमें जंजट नहीं है दूसरा वी तर जो भी बच गए हमारे सामने जितने भी बच हमारे पास बनाएंगे इतने ही कम रह गए ज्यादा रह गए इस तरह से यह इस पर पर फैक्ट बनाएंगे तो बिल्कुल पर फैक्ट बनेंगी अब देखिए इतनी होगे दस राउंड होगे अब इसे आप यहां पर जोईन करके और यहां से आप इसका घिरा बनाना स्टार्ट कर सकते हैं और एक यह जो अब हम इसकी भाजू बनाएंगे अब देखे फ्रेंट्स यह मैंने बजू बनाने के लिए पर यह मैं एक रोशा उखने हैं अब देखे फ्रेंट्स यह जो मारी बजू है यह देखे यह सबसे फर्स्ट वाला जो चेंश स्टीच दिख रहा है आप इसमें बनालोंगी एक डबल स्टीच यह पंलेत मीश स्टीच से यह देखे और आ मैं यह से अमें एक चेंश माणेंगे और एक और गालोंगी तो है प्रेंगी और यह दो आप हो झालोंगी जीचले और पर कभाण और भाड चंश का करा हैं यह बनाते हुए मैं यहां तक आजाओंगी यह देखें फ्रेंट्स यह मैंने बाद्रू के इस तरफ से यह स्टार्ट किया था और बनाते हुए मैं ऐसे गोल्ड राउंड में यहां तक आगी और यह मैंने दो स्टेंच रख लेगे यहां पर के दो स्टेंच रख लेगे निच रख लेगे साट्रिय मैं द दागा ले लिया और मैंने दो दागे निकाल दिया एक रख लिया निख ले आख लिया और फिर से नेक्स्ट जो हमारी चेन है इसके अंदर मैंने यह बना लिया यह देखिए और अब हम जो यह तीन नहीं को एक साथ निकाल देंगे यह देखिए और फिर इन दो का एक कर देंगे तो एक हमारा यहां पर एक डिस्क्रीज हो जाएगा अब देखिए आप यह जहां से शुरू क बना यह दो किया था यह दा था यह दो और यह दो ओर यह हम बना लूँगी और जैसे यह वाला राउंड बना था ना इसी तरह से मैं नेक्स्ट राउंड बना लूँगी यह बनाते हुए मैं पूरा यहां से यह बनाते हुए पूरा यहां तक आजाओंगी और फिर यह मैं यह दो जो चेंट स्टिच आ हमारे पास यहां पर एक जैसे निचे यह क्या मैं गाता हुए पिर कर तो देख्वी करा यह कर दो आंगे यह दो यहां पर बनाया लेकिन डबल स्टिच को हम कमप्लीट नहीं करेंगे इसे हाफ ही बनाएंगे ऐसे और फिर नेक्स्ट में बना लूँगी दागा लेके यह देखेंगे और यह हमारे पास फिर यह चाहर लूप सागे तो इन तिन्लों को मैं एक साथ निकाल दूगी यह देखे बनाते हैं और फिर यह दो दूप आगे हमारे पास यह दो का भी मैं एक करता हूँगी और अब मैं इसे राउंड को यहां पर जोइन करता हुगी और अब की बार देखें abbiamo here यह पूरा यहां पर कोई मैं आप डिस्टीलिज इस तरह से बनाके और मैं पूरा राउंड ये कम्प्रीट कर लूँगी ये देखे फ्रेंड्स ये मनने राउंड कम्प्रीट कर लिया और इस बार हमने कोई भी डिस्क्रीज निकिया पूरा राउंड बनाया है और आम देखे अभी ये मैं इसे स्लिप स्टीट से जॉइन कर लोगी यह देखिए फ्रेंट्स यह मैंने अंदाजे से बाद्जू बनाई है इसकी क्योंकि मेरे पास यह सही माप नहीं है तो आप अपने कानल जी को पहला के देख के और फिर यहां एक राउंड ज्यादा या कम कर सकते हैं तो मैंने यहां पर यह एक तो और तीन राउंड बनाए है इसी तरह से आपको दूसरी बाद्जू करके और इस पर इसका बादर बना एक और आपको यह दिखाते हो है यह देखे फेयं सियमने कंप्लीट कर ली और यह बोर्डर ना दिया और बनाने के बाद में है यह देखी अछी लग रही है और इस की शेप हो भी पर्फेक्ट आनी चाहिए और आपको मेरे बताने का तरीका कैसा लगा फ्रेंड्स मुझे कॉमेंट करके कॉमेंट प्रोक्स में जरूर बताईएगा